मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे BASF कंपनी की Exponus दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, Exponus दवाई के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको इस दवाई की तमाम तरह की उपयोगिता बताएंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोज कि कितनी मात्रा में आपको Exponus दवाई काम में लेनी है, ये इस कितने लीटर पानी के साथ में इसका घोल बनना है, कौन-कौन सी फसल में काम में लेनी है, क्या काम करती है और क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं, क्या इसकी अच्छी बातें हैं और कैसे इस दवाई का बेहतर परिणाम आप ले सकते हैं। ये तमाम जानकारियां देंगे आपको ग्राफिक्स के जरिए और लिखी पड़ी बातें भी बताएंगे महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में। और वीडियो के अंत में Exponus दवाई करते समय आपको किन-किन बातों की विशेष सावधानियां रखनी चाहिए तो उनके बारे में भी जानकारी देंगे आपको। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ये उपयोगिता बता देते हैं कि इसका उपयोग आप मुख्य रूप से सोयाबीन, मिर्च, लाल में लाल चना, टमाटर और बैंगन में कर सकते हैं। मतलब आप कह सकते हैं सभी प्रकार की सब्जियां, सभी प्रकार के फल फूल और सोयाबीन इत्यादि में आप इसको उपयोग में ले सकते हैं। दोस्तों, इसका टेक्निकल नाम भी बहुत फ्रेश है, बहुत नया है, ये बहुत नए जमाने का टेक्निकल है। Broflanilide 300 GL SC formulation में ये आता है, तरल पदार्थ है, लिक्विड फॉर्मुलेशन में आता है और इसकी डोज जानकर तो आप चकित ही हो जाएंगे दोस्तों। बहुत कम मात्रा में ये दवाई लगती है, मात्र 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 अगर सोयाबीन में और दूसरी फसलों में डाल रहे हैं तो 17 एम एल प्रति एकड़ और बैंगन इत्यादि में या फिर जिनमें ज्यादा मोटे कीड़े लगते हैं उनमें डाल रहे हैं तो 25 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से डालनी है। मात्र 17 से 25 एम एल प्रति एकड़ की इसकी डोज है दोस्तों। एक एकड़ में 10 स्प्रे टैंकों का इस्तेमाल करना है, एक स्प्रे टैंक में 16 लीटर पानी लेना है और 17 एम एल के 10 हिस्से कर देने हैं। मात्र 1.7 एम एल दवाई एक टैंक में डालनी है, बहुत कम डोज है, इसलिए बिल्कुल जैसे पोलियो की बूंद डालते हैं वैसे आपको दवाई डालनी है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण बातों की। जी हां दोस्तों, ये सोयाबीन में हेलिकोवर्पा, स्पोडोप्टेरा और सेमी लूपर का पूर्ण नियंत्रण करता है। मोटी से मोटी लट हो, तंबाकू लट हो, इल्ली हो, हरी लट हो, गोब की लट हो, पत्ते में सुंडी आई हो, जड़ में सुंडी आई हो या फिर सकिंग पेस्ट हो, रस चूसक कीड़े हो, सभी को ये नियंत्रित करती है। मिर्च में चयनित थ्रिप्स और लेपिडोप्टेरा का उत्कृष्ट नियंत्रण है। लाल चना में मारुका और हेलिकोवरपा का उत्कृष्ट और लंबे समय तक चलने वाला नियंत्रण है। टमाटर में उत्कृष्ट लेपिडोप्टेरा नियंत्रण तथा बैंगन में बहुत अच्छा अंकुर और फल छेदक नियंत्रण प्रदान करता है। ये एक क्रांतिकारी kitnashak जो आपको कठिन कीड़ों पर शक्ति प्रदान करता है। ये kitnashak उन किसानों के लिए एक शक्तिशाली, त्वरित और बहुमुखी kitnashak है जो शीर्ष प्रदर्शन करने वाले कीट नियंत्रण उपकरण चाहते हैं। और दोस्तों, ये सबसे कठिन चबाने वाले कीटों, कुछ थ्रिप्स और लीफ माइनर को नियंत्रित करने के लिए लक्षित कार्रवाई का एक नया तरीका है। ये प्रतिरोधी और सख्त कीड़ों पर प्रभावी है। कितना भी मोटी लट हो, कितनी भी लंबी लट हो, कितनी भी किसी भी प्रकार की लट हो, सबको ये उड़ा देती है, खत्म कर देती है। ये तेजी से फैलता है और कार्य करता है, जिसके परिणाम स्वरूप कीड़ों का त्वरित नियंत्रण होता है। ये विभिन्न चरणों में, विभिन्न फसलों में कई कीड़ों को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करता है। इसमें सक्रिय संघटक Broflanilide द्वारा संचालित गाबागेटेड क्लोराइड चोनल एलिसोट्रिक मॉड्यूलर मॉड्यूलेटरल है। ये उन लक्ष्यों पर प्रभावी है जिन्होंने कई एमओए के खिलाफ प्रतिरोध विकसित कर लिया है। जैसे बाजार में जो पुरानी दवाइयां हो गई है, उनको अब कीड़ों ने भी उनके प्रति अपनी रोग प्रतिरोधक शक्ति विकसित कर ली है और वो अब उन दवाइयों से खत्म नहीं होते। उनके लिए है ये रामबाण इलाज। Exponus दवाई जिसने BASF की कर दी, किसी भी तरह की लट हो, थ्रिप्स हो, माइट्स हो या किसी भी तरह की सुंडी हो, सब कुछ खत्म, बिल्कुल साफ। ये जो पहले अगर जिसने Exponus दवाई का स्प्रे नहीं करा उसकी फसल ऐसी है, और जिसने Exponus दवाई का स्प्रे कर दिया तो चाहे सेमी लूपर हो, हरी लट हो या गोब की सुंडी हो, तंबाकू लट हो, पत्ता हरा भरा, पौधा चकाचक, फसल एकदम शानदार आती है। सोयाबीन में कीट प्रकोप के साथ पहली बार लगाने के 12 से 15 दिन बाद प्रयोग करने से अच्छी गुणवत्ता वाली फली के परिमाण स्वरूप अधिक उपज होती है। मिर्च में पहले आवेदन के 7 से 10 दिनों के बाद थ्रिप्स घटना के साथ सक्रिय वनस्पति विकास चरण प्रदान करके बेहतर फसल वास्तुकला और बेहतर विपणन योग्य उपज प्रदान करता है। फार्मर्स प्रैक्टिस, ये देखिए आप, पहले जिसमें Exponus दवाई का स्प्रे नहीं था वो ऐसी थी मिर्च, और जिसमें Exponus दवाई का स्प्रे हुआ वो ऐसी मिर्च, हरी जग, पौधा बिल्कुल स्वस्थ, निरोगी और पौधे में किसी प्रकार का कोई रोग नहीं आता है।
लाल चना का इसी तरह से उदाहरण देखिए आप, लाल चना में पहले आवेदन के 20 से 25 दिनों के बाद कीट प्रकोप के साथ प्रयोग करने से बेहतर फसल वास्तुकला और फूल प्रतिधारण, जिससे उपज लाभ होता है। देखिए जिसमें नहीं Exponus करा वो कैसी है चना, और जिसपे Exponus का स्प्रे करा वो कैसा है चना, हरा भरा तंदुरुस्त मोटा दाना। टमाटर में फूल दीक्षा से पहले तथा फल दीक्षा चरण में प्रयोग करने पर बेहतर उपज प्रदान करता है। ये टमाटर खाया हुआ है कीटों से और Exponus का स्प्रे लाल चमकदार हरा चमकदार टमाटर। बैंगन में सक्रिय वानस्पतिक विकास चरण के पहले आवेदन के 7 से 10 दिन बाद बहुत अच्छा अंकुरण और फल छेदक नियंत्रण के साथ बेहतर फसल वास्तुकला और थ्रिप्स नियंत्रण दमन पर बढ़त करके बेहतर उपज प्रदान करता है। ये देखिए आप, बैंगन का पौधा पहले ऐसा और फिर बाद में ऐसा, जिसमें Exponus का स्प्रे हो रहा है। तो ये थी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां Exponus दवाई के बारे में। अब बात कर लेते हैं सावधानियों की। दोस्तों, बच्चों की पहुंच से दवाइयां दूर रखनी है। दवाई को जब भी आप प्रयोग करें तो अच्छे ढंग से हिलाने के बाद में ही प्रयोग करें। हाथ के दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगा के रखें। भूखे पेट कभी भी दवाई का स्प्रे नहीं करना है और दवाई स्प्रे करते समय कभी कुछ खाना पीना नहीं है। बेहतर परिणामों के लिए हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही प्रयोग करना है। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी स्प्रे नहीं करना है। जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में स्प्रे करना है, ताकि दवाई की एकमात्र बूंद भी वेस्ट नहीं जाए, आसपास के खेतों में नहीं लगे, आपके मानव शरीर पर किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हो। दवाई का पूरा उपयोग करने के बाद में खाली बोतल को तोड़ मोड़ के आबादी से दूर जमीन में गाड़ दें और आप चाहें तो उसको धो के रिसाइकल के लिए कबाड़ी वाले को भी बेच सकते हैं। और दोस्तों, मधुमक्खी और मछली पालन के क्षेत्र में दवाई का प्रयोग बहुत ही सावधानी पूर्वक करना है। हवा या फिर पानी के माध्यम से मधुमक्खी या मछली को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। ये थी तमाम सावधानियां Exponus दवाई के बारे में, पूरा जानकारी थी, डिटेल वीडियो था Exponus दवाई के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे BASF कंपनी की इंटरप्रेट दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ में, ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे अपने ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के साथ में शेयर करें, स्टोरी पर लगाएं और सभी जगह वायरल करें। दोस्तों यहां लेते हैं आपसे इजाजत। वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन का घंटी वाला बटन जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।